Hello class, today we will start chapter 14 in SST. Chapter 14 है safety rules. Safety rules means होता है सुरक्षा के नियम, जिससे हम अपने आप को सुरक्षित रख सकते हैं, है ना। इंट्रोडक्शन, इस पार्ट का परिचय लेते हैं, हमको क्या पढ़ना है। In this chapter we will learn about the safety rules. In this chapter, इस पाठ में हम लोग क्या सीखेंगे? अबाउट द सेफ्टी रूल्स, सुरक्षा के नियम के बारे में। एट होम, घर में सुरक्षा के क्या नियम है। इन स्कूल, स्कूल में सुरक्षा के क्या नियम है। On the road and while playing, सड़क में और खेलने के दौरान सुरक्षा के क्या क्या नियम है ना। Carelessness is the main cause of accident. दुर्घटना का मुख्य कारण क्या होता है? लापरवाही, है ना। केयरलेसनेस, लापरवाही जो है वो दुर्घटना का मुख्य कारण होता है। अगर हम लोग लापरवाही करते हैं तभी हम एक्सीडेंट से मीट करते हैं। We should follow certain safety rules to avoid them. अगर हमें उनसे बचना हो, है ना, एक्सीडेंट से बचना हो, तो हमें क्या करना चाहिए? We should follow certain safety rules, हमें कुछ नियमों का पालन करना चाहिए, कुछ सुरक्षा के नियमों का पालन करना चाहिए। Some of the safety rules are, ये कुछ सेफ्टी रूल्स हैं जो हम लोग पढ़ेंगे। सेफ्टी रूल्स एट होम, घर में सुरक्षा के नियम क्या हैं? Do not play with fire और अ मैच बॉक्स। हमें फायर यानी आग से और मैच बॉक्स माचिस से नहीं खेलना चाहिए, है ना। कभी भी आग से और मैच बॉक्स से न खेलें, ठीक है ना, नहीं तो आग लग सकती है, आपको चोट लग सकती है। Do not play with sharp object like knives, scissors, blades etcetera. Do not play with sharp object. Sharp object को बोलते हैं नुकीली चीज़ें, है ना, या जिसमें धार हो, उन चीज़ों से न खेलें, जैसे कि नाइफ्स चाकू से, सीजर्स कैंची से, ब्लेड से, ये सब चीज़ों से हमें नहीं खेलना चाहिए, है ना, इससे हमें चोट लग सकती है, ठीक है। Do not touch electric plug with wet hands. Do not touch electric plug. Electric plug को वेट हैंड्स यानी कि गीले हाथों से, जब हाथ में पानी हो तो हमें इलेक्ट्रिक प्लग वगैरह नहीं छूना है, है ना, नहीं तो हमें करेंट लग सकता है, ठीक है। Do not run on the stairs, सीढ़ियों में न दौड़ें, है ना, सीढ़ी में हमें दौड़ कर नहीं उतरना चाहिए, दौड़ कर नहीं चढ़ना चाहिए, है ना, नहीं तो हम गिर सकते हैं, ठीक है ना। अब है safety rules at school. School में सुरक्षा के क्या नियम है, स्कूल में हम लोग क्या सुरक्षा के नियम अपनाएंगे?
Do not push each other at slides. जब आप स्लाइड करते हो इस तरह से, है ना, खेलते हो, तो उस समय एक दूसरे को कभी भी पुश नहीं करना चाहिए, धक्का नहीं देना चाहिए ना, धक्का देने से चोट लग सकती है। Do not stand on the benches and chairs. Bench और चेयर में खड़ा नहीं होना है, है ना, बेंच और चेयर में खड़ा नहीं रहना है, नहीं तो हम उससे गिर सकते हैं, है ना, हमें चोट लग सकती है, ठीक है ना। Always make a queue to get in the bus. जब भी बस पकड़ना हो तो हमें क्यू बनाना चाहिए ना, हमेशा क्यू में खड़ा रहना चाहिए, यानी लाइन में पंक्ति बनाकर हमें बस पकड़नी चाहिए। Never try to get in or off a moving bus. Never try to get, अगर आपको चलती हुई बस में आप बैठे हुए हैं तो कभी भी आप अंदर बाहर होने की कोशिश नहीं करेंगे। चलती बस से ना उतरना है और ना ही चलती बस में चढ़ना है। Do not lean out of the moving bus. चलती हुई बस में कभी भी न झांकें, है ना, बाहर नहीं झांकना है, ठीक है ना। अब है safety rules on the road. सड़क में सुरक्षा के क्या नियम है इसके बारे में जानेंगे। Always walk on the footpath. हमेशा हमें फुटपाथ में चलना चाहिए, है ना। सड़क पर फुटपाथ बनी होती है, हमेशा हमें फुटपाथ पर जाना चाहिए। Cross the road only at a zebra crossing. जब भी आपको रोड क्रॉस करना है, सड़क पार करनी है, तो आप जेब्रा क्रॉसिंग से ही रोड को पार करेंगे। Before crossing the road, road cross करने से पहले आप क्या करेंगे, look at your right, then to your left and then to your right again. पहले आप दाएँ देखेंगे, फिर आप बाएँ देखेंगे, उसके बाद आप फिर से दाएँ देखेंगे, उसके बाद जब देखेंगे गाड़ी नहीं है तभी आप सड़क को पार करेंगे, है ना। Do not play on the road. सड़क पर कभी ना खेलें, है ना। सड़क पर खेलने से क्या होता है, एक्सीडेंट हो सकता है, क्योंकि वहाँ गाड़ियाँ आती जाती रहती है, इसीलिए सड़क पर न खेलें। अब है सेफ्टी रूल्स वाइल प्लेइंग। खेलने के दौरान हमें सुरक्षा के नियमों का पालन करना चाहिए। क्या क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। Do not push और पुल वाइल प्लेइंग। खेलने के दौरान ना ही किसी को धक्का देना है और ना ही किसी को खींचना है, ऐसा करने से हमें चोट लग सकती है। Do not play near lakes और स्विमिंग पूल। पूल और लेक के सामने, है ना, स्विमिंग पूल जहाँ पानी बहुत ज़्यादा होता है ना, झील और स्विमिंग पूल के सामने नहीं खेलना है, ठीक है ना।
फर्स्ट एड, प्रथम उपचार क्या होता है? First aid, the immediate help given to an injured person और sick person is called first aid. The immediate help, सबसे जल्द किसी सिक पर्सन यानी कि बीमार व्यक्ति या फिर घायल व्यक्ति को दिया गया सबसे पहला दवा कहलाता है फर्स्ट एड, है ना। प्रथम उपचार, पहला उपचार जो हम लोग करते हैं किसी व्यक्ति को घर में ही, कोई बीमार हो या फिर कोई घायल व्यक्ति हो, किसी चीज़ से घायल हो जाता है, तो उसको हम लोग पहला जो उपचार देते हैं उसको बोलते हैं फर्स्ट एड, है ना। We should always have ready a first aid box. हमें हमेशा फर्स्ट एड बॉक्स रेडी रखना चाहिए, है ना, ताकि हम इमीडिएट हेल्प दे सकें, जल्द उपचार कर सकते हैं किसी का, है ना। तो इस चैप्टर में आप लोगों ने क्या सीखा? सेफ्टी रूल्स के बारे में, है ना। अगर हम सेफ्टी रूल्स का अपनाएंगे, सेफ्टी रूल यूज करेंगे, तो हम कभी भी एक्सीडेंट का सामना नहीं करेंगे, हम उससे बचे हुए रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपका एक्सरसाइज है, वो आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप से करके उन्हें अपनी कॉपी में लिख के याद करेंगे, ओके।